नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो कि हो सकता है आपके माइंड में भी ये क्वेश्चन ज़रूर आया हो। भारत क्यों कैपेसिटी होते हुए भी, कैपेबिलिटीज़ होते हुए भी nuclear powered aircraft carrier का यूज़ नहीं करता है। इस तरह के कई क्वेश्चंस कई बार लोगों ने कमेंट सेक्शन में भी पूछे हुए थे। तो इस चीज़ पे आज हम बात करेंगे कि क्यों Bharat nuclear powered aircraft carrier का यूज़ नहीं करता है। तो विदाउट एनी डिले चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले ये बात कर लेते हैं कि nuclear powered aircraft carrier और नॉर्मल एयरक्राफ्ट कैरियर में क्या डिफरेंस होता है। तो बेसिकली जो nuclear powered aircraft carrier या कोई भी चीज़ जब न्यूक्लियर पावर्ड होती है, चाहे वो सबमरीन हो, एयरक्राफ्ट कैरियर हो या कुछ और हो, तो उस चीज़ में उसकी रेंज की आपको चिंता नहीं करनी होती है, क्योंकि जो न्यूक्लियर रिएक्टर से बन रही एनर्जी होती है उसके थ्रू आपकी वो व्हीकल चलती है। तो उसके वजह से आपको रिफ्यूल कराने के लिए ग्राउंड बेस पे नहीं आना पड़ता है। और होता क्या है कि जब आप पानी में होते हैं तो स्पेशली वहाँ पे आप रिफ्यूल नहीं करा सकते बार बार, उसको कराने के लिए आपको फिर किसी कोस्ट पे या किसी पोर्ट पे ही जाना पड़ेगा। तो उस केस में आपकी रेंज लिमिटेड हो जाती है। वहीं पे अगर न्यूक्लियर पावर्ड कोई चीज़ होती है तो उसमें अलग अलग डिपेंड करता है कि किस तरह का न्यूक्लियर रिएक्टर उस जगह पे लगाया गया है। डिपेंडिंग अपॉन that आपके एयरक्राफ्ट कैरियर या सबमरीन की रेंज अनलिमिटेड हो जाती है। फॉर एग्जांपल बात की जाए दस साल, पंद्रह साल, बीस साल या कुछ केस में अगर बहुत बड़े बड़े रिएक्टर लगे हैं तो पच्चीस पच्चीस साल तक आपके उस पर्टिकुलर व्हीकल को किसी भी रिफ्यूलिंग की यानी कि ईंधन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये तो बेसिकली बात हो गई कि ये फ़ायदा होता है। वहीं आपका कन्वेंशनल एयरक्राफ्ट कैरियर या सबमरीन है तो उसमें आपका डिपेंड करता है आपने कितनी एनर्जी उसमें दी हुई है, तो उस हिसाब से दो महीने या तीन महीने या चार महीने में तो कम से कम आपको वापस आना ही पड़ेगा आपको फिर से रिफ्यूल कराने के लिए। जनरली ये टाइम नब्बे दिन का होता है। तो ये बेसिकली हो गया अंतर न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन या एयरक्राफ्ट कैरियर और कन्वेंशनल एयरक्राफ्ट कैरियर या सबमरीन के बीच का डिफरेंस। लेकिन क्या ये एक्चुअल में इतना आसान है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपके व्हीकल में ईंधन नहीं खत्म हुआ है फिर भी आपको पोर्ट पे वापस जाना ही पड़ेगा एक समय के बाद, क्योंकि आपके एयरक्राफ्ट कैरियर या सबमरीन में लोग बैठे होते हैं और उन लोगों को जीने के लिए खाने की आवश्यकता होती है और खाना आप न्यूक्लियर रिएक्टर के थ्रू नहीं ला सकते। तो इस वजह से फूड सप्लाई जो होती है उसके लिए आपको किसी पोर्ट पे जाना ही पड़ता है। तो ये बेसिकली रेंज को लिमिटेड कर देता है, यानी कि अगर आपकी अनलिमिटेड रेंज है फिर भी एक तरीके से लिमिटेड ही आप कहोगे उसे। हाँ, लेकिन फिर भी अगर आप इसे कन्वेंशनल से कंपेयर करते हो तो आप अगर फूड सप्लाई ज़्यादा लेके जाते हो तो आप एक महीने या दो महीने और ज़्यादा भी सर्वाइव कर सकते हो अब वाटर में, क्योंकि आपके पास ईंधन भी है और फूड भी है। तो खाना और ईंधन दोनों होने की वजह से आपकी रेंज अगर एक कन्वेंशनल एयरक्राफ्ट कैरियर में तीन महीने की है तो वहाँ पे आप पाँच से छः महीने भी सर्वाइव कर सकते हो, पर इससे ज़्यादा वहाँ भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो ये तो बेसिकली हो गया कि nuclear powered aircraft carrier या सबमरीन का क्या काम होता है। अब बात करते हैं भारत की। तो भारत के पास क्या ये टेक्नोलॉजी है? तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ये टेक्नोलॉजी है। इंडिया के पास न्यूक्लियर रिएक्टर की टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू हमारा एक सबमरीन जिसका नाम I N S Arihant है वो काम करता है और ये इंडिजीनियसली बिल्ट है और इसमें ये कैपेसिटी है हमारे सबमरीन में कि ये अनलिमिटेड रेंज, यानी कि अगर खाने की पर्याप्त मात्रा में खाना है आपके सबमरीन में तो आपको ऊपर आने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका ईंधन हमेशा अनलिमिटेड रेंज दस साल पंद्रह साल तक काम करता ही रहता है। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखते हो तो हमारे पास ये टेक्नोलॉजी है। तो अब बात आती है अगर टेक्नोलॉजी है तो फिर हम एयरक्राफ्ट कैरियर में इसे क्यों नहीं यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा कि कितने देश दुनिया में ऐसे हैं जो कि न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन और nuclear powered aircraft carrier का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे अगर न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन की बात की जाए दोस्तों तो उसमें आपको कई कंट्रीज मिलेंगी, जैसे कि U K, China, U S, India, France और रशिया। ये छह countries basically nuclear powered submarines का इस्तेमाल करती हैं। लेकिन वहीं अगर आप एयरक्राफ्ट कैरियर में देखते हैं तो एयरक्राफ्ट कैरियर सिर्फ दो ही कंट्रीज हैं जो कि इस्तेमाल करती हैं nuclear powered aircraft carrier का। उसमें पहली है अमेरिका और दूसरी है फ्रांस, जिसमें फ्रांस के पास एक ही nuclear powered aircraft carrier है और अमेरिका के पास ग्यारह nuclear powered aircraft carrier हैं। और दुनिया में जितने एयरक्राफ्ट कैरियर हैं उसमें से आधे तो सिर्फ अमेरिका ही इस्तेमाल करता है। तो यहाँ आप डिफरेंस देख सकते हैं कि छह कंट्रीज ऐसी हैं जिनके पास ये टेक्नोलॉजी है, लेकिन एयरक्राफ्ट कैरियर में सिर्फ दो ही कंट्रीज इसका इस्तेमाल करती हैं। ऐसा क्यों होता है? तो इसके कई रीजंस हो सकते हैं और इन्हीं सारे रीजंस की वजह से भारत भी इनका इस्तेमाल नहीं करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बताऊं तो इसकी जो टेक्नोलॉजी होती है, सबमरीन में आपको कम एनर्जी की ज़रूरत होती है तो उसकी टेक्नोलॉजी आप जल्दी विकसित कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एयरक्राफ्ट कैरियर को चलाना है तो उसके लिए आपको बड़ा रिएक्टर बनाना पड़ता है, तो उसके लिए आपको काफ़ी टाइम लगता है। आम भाषा में समझाऊं तो ये समझो कि अगर आप दस साल में एक नॉर्मल एयरक्राफ्ट कैरियर बना सकते हो तो nuclear powered aircraft carrier बनाने में आपको पंद्रह साल का समय लगेगा। तो चलो ये तो बात हो गई समय की, अगर कोई कंट्री समय देना चाहे तो वो बना सकती है। लेकिन इसके बाद दूसरी प्रॉब्लम आती है पैसों की। Nuclear powered aircraft carrier को बनाने के लिए इसकी सबसे पहले रिएक्टर को डेवलप करना होगा, फिर उसकी ऑपरेशन होगी और फिर उसका मेंटेनेंस होगा। इन सब की कॉस्ट एक कन्वेंशनल पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर से कहीं ज़्यादा होती है। तो इसकी वजह से पैसा भी मायने रखता है, जिस वजह से बहुत सारी कंट्रीज टेक्नोलॉजी होते हुए भी इस टेक्नोलॉजी को अफोर्ड नहीं कर पाती हैं एयरक्राफ्ट कैरियर में। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है रिक्वायरमेंट की।
आपको nuclear powered aircraft carrier की ज़रूरत क्या है? क्योंकि अगर आप भारत के संदर्भ में देखते हैं तो भारत सिर्फ इंडियन ओशन रीजन में ही ऑपरेट करता है, जबकि आप अमेरिका को देखते हैं तो अमेरिका दुनिया में कहीं भी चला जाता है। तो अमेरिका को यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत है nuclear powered aircraft carrier की भारत के कंपैरिजन में, क्योंकि उन्हें कहीं भी जाना है तो उन्हें ज़्यादा रेंज की ज़रूरत है। लेकिन भारत सिर्फ और सिर्फ इंडियन ओशन रीजन में ही ऑपरेट करता है, तो भारत को अनलिमिटेड रेंज की ज़रूरत ही नहीं है एयरक्राफ्ट कैरियर के मामले में। अब यहाँ पे आप ये सवाल उठा सकते हैं कि अगर ज़रूरत नहीं है तो फिर भारत सबमरीन में क्यों इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है? तो इसका डिफरेंस बेसिकली ये होता है दोस्तों कि सबमरीन और एयरक्राफ्ट कैरियर दोनों के यूसेज में ज़मीन आसमान का अंतर होता है। एक एयरक्राफ्ट कैरियर जो होता है वो आपके दुश्मन को हमेशा दिखाई देता है, वो न्यूक्लियर पावर्ड हो या कन्वेंशनल पावर्ड हो, लेकिन एक सबमरीन आपके दुश्मन को कभी दिखाई नहीं देती है। तो सबमरीन में अगर आपकी ज़्यादा रेंज है तो आप पानी के अंदर रहते हुए दुश्मन को बिना पता चले आप कहीं भी हो सकते हो और उस पर बिल्कुल ईजिली अटैक कर सकते हो। लेकिन एयरक्राफ्ट कैरियर में आपकी रेंज अनलिमिटेड हो या लिमिटेड हो, वो दुश्मन को दिखाई देगी और दुश्मन अपने आप को खुद को प्रिपेयर कर सकता है आपके एयरक्राफ्ट कैरियर के अगेंस्ट में। तो इसलिए सबमरीन का यूसेज अलग है, एयरक्राफ्ट कैरियर का यूसेज अलग है। इंडियन ओशन रीजन में हमें ज़्यादा देर तक सबमरीन से रहने की ज़रूरत है, न कि एयरक्राफ्ट कैरियर के थ्रू। और एयरक्राफ्ट कैरियर की बात की जाए तो इंडियन ओशन रीजन में ऐसे बहुत सारे पोर्ट्स हैं जहां पे इंडिया इसको रिफ्यूल करा भी सकता है। मैंने उस पर एक वीडियो बनाई थी, इंडिया के कहाँ कहाँ मिलिट्री बेसेस बने हुए हैं, आप लिंक आई बटन पे है वहाँ से देख सकते हैं, तो आपको पता चलेगा इंडियन ओशन रीजन में ऐसी बहुत सारी कंट्रीज हैं जहां पे इंडिया के शिप्स हो या डिस्ट्रॉयर, फ्रिगेट्स, ये सब जाते रहते हैं, तो वहां पे हमें इस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये बेसिकली एक एग्जाम्पल हो गया दोस्तों जिन रीजंस की वजह से कोई भी देश nuclear powered aircraft carrier को इस्तेमाल करने से पहले बहुत बार सोचती है। और इंडिया की बात की जाए तो इंडिया में एक एयरक्राफ्ट कैरियर अभी एक्टिव है जिसका नाम है I N S Vikramaditya, वो भी कन्वेंशनल पावर्ड है। और जो हमारा सेकंड एयरक्राफ्ट कैरियर जो हमने खुद से डेवलप किया है वो दो तीन साल में आपको दिख जाएगा ऑपरेशनल होते हुए, I N S Vishal, उस पर भी मैंने वीडियो बनाई थी, लिंक आई बटन पे है, वो भी हमारा कन्वेंशनल पावर्ड ही होगा। तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर जिसके ऊपर अभी डायलमा में है चीज़ें कि वो बनेगा भी कि नहीं बनेगा, जिसका नाम है I N S Vishal, उसको लेके एक बार बात चली थी कि इसे न्यूक्लियर पावर्ड किया जाएगा, दो हज़ार पंद्रह के आसपास इन बातों का उठना शुरू हो गया था। लेकिन उसके बाद फिर ये खबर आई कि नहीं, ये न्यूक्लियर पावर्ड नहीं, ये कन्वेंशनली पावर्ड ही होगा। शायद इसका रीज़न यही है कि इंडिया को ज़रूरत नहीं महसूस होती है। और पर्सनली मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर देखा जाए तो हमें न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स की ज़्यादा आवश्यकता है nuclear powered aircraft carrier की तुलना में। अगर दोनों में ऑप्शन है, आप दोनों अफोर्ड कर सकते हो, फिर तो आपको दोनों में ही रखना चाहिए। लेकिन अगर अफोर्डेबिलिटी की बात है और एक ही हम अफोर्ड कर सकते हैं तो उस केस में हमें न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन की ज़्यादा ज़रूरत है, न कि nuclear powered aircraft carrier की। तो ये मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। इसके अलावा I N S विशाल जो है दोस्तों, इस पे स्टेटस क्या है, इस पे मैं बनाऊंगा एक वीडियो अलग से, आप उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसमें मैं आपको बताऊंगा कि स्टोबार और कैटोबार में क्या अंतर होता है, I N S विशाल में क्या यूज़ किया जाएगा, I N S विशाल का क्या स्टेटस है, क्या ये बनेगा भी या नहीं बनेगा, क्योंकि इसी साल की शुरुआत में हमारे आर्मी चीफ के कुछ ऐसे बयान आए थे जिसके ऊपर ये डाउट होता है कि I N S विशाल को बनाया भी जाएगा या इसे कैंसिल कर दिया जाएगा। तो इन सारी चीज़ों पे हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। तो अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, मैं मनीष मिलता हूँ आपसे किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।